तो आप से बच्चों के लिए एक लेक्चर लेकर आए हैं ठीक है और हमारी एक्सराइज जो है एक एक्सराइज से परापत कर लिए और हमें 17 नमबर Q क्यों तक हमने कंप्लिट किया था और आज हम बात करते हैं हमारे एक्सराइज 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 एक एक नमबर Q क्यों थीए पढ़ते हैं स्टार्ट करते हैं इसको यह गिर है कि 1.5 मिटर 1.5 मिटर लंबा एक लड़का 30 मिटर उंचे बवन से कुस्थूरी पर खड़ा है देखें यह कोई लड़का है जिसकी लेंद है 1.5 मिटर यह अमारा बाबान हो गया यह उस लड़के लियांखियों में यह भी 1.5 मिटर लंबा एक लड़का 30 मिटर उंचे बवन से कुस्थूरी पर खड़ा है तो यह गिर फोटल है यह नहीं थीए तो यह आएगी 30 मिटर अब देखें यह पूरी 30 मिटर है और यह कितनी है 1.5 है तो में 30 से 1.5 कम कर देंगे तो कितना बचेगा साथे 28 बचेगा ठीक है यह उपर यह वाली जो है कितनी बचेगी आपास 28.5 नाम दे रहते हैं इसको A, B, C, B और B उसनी यह कहा कि जब यह उंचे बवन के और जाता है तब उसकी आपकों से बवन के सिखर का उन्याट पहुंद जब उसकी आपकों से शिखर का उन्याट पहुंद 30 से 60 डिगरी की और हो जाता है बवन की और कितनी दूरी तक चल कर गया बवन की और कितनी दूरी तक चल कर गया देखिए अब जो सबसे पहले जब यह खडा जा तब एंगल का 30 दिगरी बवन जब वो कुछ दूरी पर गया ना माल यह यहां आ गए यहां आगए यहां से लेकर यहां तक दूरी है वो निकाली है यह निकाली है यहां ना क्या गया है कि बताइए कि वह गवन की और कितने दूरी चल कर गया यहां से लेकर यहां तक अमें निकाली है ठीक है तो कैसी आएगी आप थोड़ा गयां से लेकिए सबसे पहले यह जो पूरा है वो मैंने एक्स मालिया क्या मालिया एक्स और यह जो था वो मैंने मालिया एक्स मालिया यानि मेरे कहने का मतलव यह है मेरे कहने का मतलव क्या है कि जो एक्स है नापूरा वो है एक्स मान प्लस में एक्स टू हमें एक्स मान का मान विचालना है देखिए कैसे आएगा X1 का जो मान में इसको में इदर लिया है X- X2 करते हैं हमें अब X कमाद ची और X2 कमाद ची फिर हमारे पाँ समस्वर आजए देखते हैं हम भी निकाल कर स्वरो करते हैं सबसे पहले हम ट्राइए कर लेते हैं जो A, B और E कोर्ण के सामने की बुजा लंप और यह पूरा अदार अधार हो एक्टी होगा लंप और अधार लंपने समंग 10 ट्रीक आँ इस साइट से हम स्टार्ट करते हैं इसको इतने पार्ट में देखे सबसे पहले इसका जोगा देखे 10 ट्रीक लगाया लंप अधार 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 अब हमें बच्चों निकाल गई है एक्स तूपकी कैसे एगी देखी छोटे बलत आई अगल राइंगल का नाम एफ टी एफ टी और बी में तो देखिए कौन अब साठीगी बन गए अपर तो टैन जिता अब आपर कोई सेम कंडिशन कि अब चेंज होगी साठीगी बन के अदम कमांटों वो सेमें एगा थाइस पॉइंट पांच बटा में अगार्ट जो है हमारे पास एक्स तूपकी देखिए टैन्क साथ कमांद होता है बूत दिन बरापर में अथाइस पॉइंट पांच बटा में एक्स तू एक्स तू की वेलू निकाड़िये गार तो आपको मिलेगा अठाइस पॉइंट पांच बटा में रूट जो यह हमारी एक्स की वेल को आचुकी है और वो हमारी एक्स तू की वेलू आचुकी है हमें एक्स मन की वेलू निकार नहीं एक्स में से एक्स को कम करते में हमारे पास अंस परवात है निकाल के देखते हैं लिखे इसको पहले अले अले अहाँ कम में खी हमें एक्स माइनस एक्स फूरेने एक्स ब्रबर एक्स की वेलिट मेरे पास आए एक्स कोईंट पॉन्ट रूंच ति माइनस उसकी वेलू आई है 28.5 बड़ा रोड़ देज़ें तो लगद देज़ें इसको देखें सबसे पहले तो आपको बताएं कि 28.5 दोनों में से पॉमण आ गया यहां बजेगा 1 माइनस यहां रूट 3 मजेगा यहां टेक बड़ा रोड़ देखें बहुत है यह रोड़ देखें से गुणा किया तीट माइनस एक बड़ा में रूट अठाइस पॉइंट 5 पोना याना दो आ जुका पड़ा में रूट ये पोइंट आईए निचे कुतना आजेगा तसा देगा उपर आएगा और 850 की पोना तो पड़ना में आएगा 10 रूट आगे और सोलोग करिए इसको और जब इसको सोलोग करेंगे तो रूट सीन की वेल्व रखिए लगा एक पॉइंट साथ ही दो तक इतनी है ये पॉइंट के टाया तो एक इतना आएगा तो एक यूरो एक अधिकी दस तो पर मुल्टिप्लाइगा तो दो सो बचास्ती गुणा दो गुणा दर्स बटाम एक सो मुल्टिप्लाइग करिए तो सबसे पेले दो सो पचासी का आप मुल्टिप्लाइग करिए दो से याँ जिलो आट दोने सोडा आँ शोडा में शकता आँ और यां पांसो सब्सार तावन सो बटाम एक सो तरे इन दोनों का आप ये बाग लगाए लेक वास निस पर आजाए इंग लेगे स्वाइग झाल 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 कि ये अजिए नेग्श कुस्ण प्रिशन नम्बर उंड्श का गहाए तो साथ मेंटर उन्चे बवन के सिकर से साथ मेंटर उन्चे बवन के सिकर से टावर के सिकर का उन्ड़ को आइधिये उन्डीस नमबर प्रसन है कोई विए गववन है जी, साथ मेटर में चाई गववन है, ये हो गया हमारा टाबला, पुरुनों के सिकर से उनन कोड़ा साधियों गिता, नाम करन कर गिया, A, B, C, D, और B, इंक है जी, किया गे रहे हैं, कि साथ में टूचे गववन के सिकर से टाबर के सिकर का उनन कोण, और इसके अदार का अवन हमन कोण है, पर टाबला, इस टाबर की उचाई निकार लिए, देखे जी, और अदार का अवन हमन कोण कितना है, एंगारिस, हमें टाबर की उचाई निकार लिए, यह एक्स मी का लिए आपने, यह बच्छों हमें नहीं का है, साथ में. ठीक है? तो अब देखिये, यह 45 है तो यह भी 45 हो देगा. यह 45 है तो यह भी 45 हो देगा. और यह आहाले पास अदाल हो गया, यह लंप हो गया, और यह करण हो गया, अब यह हम चाहें, तो बच्चों अदार निकाल सकते हैं ना ट्राइंगल ए, बी, सी देखे, टैंथी पे लगाईए लंग बटा अदार यहां में ताड़ीस बंदा है लंग कमान साथ में बटा अदार निमें निकालना है एक बड़ा पर साथ में बटा में अदार अदार कमान यहां से साथ में बटा जाएगा अब देखे यह साथ में बटा भी आएगा ङ्जों अब देखे पूरी ह है तो यह उपर होड़ा जोग आग क्यों यह इतना बनेगा हद गशा आगेश बाहन सेवन आगेगा यह साथ हो गया हुआ है यह कितना बज़ेगा है च में से साथ होंगा देखिया हुआ अब फिर उन ट्राइएंगर कौन सा लेंगे A, E और D पैन दिखा ले गई तो लह गटना लेंगे तो लह कमान कितना है 10 कमान देखिये जिए 60 बंद रहा है इसमें लह कमान कितना है H-7 अलार कमान कितना है 7 10-140 कमान रोल देखिये अलाब है H-7 बटा में 7 यह कितना आजिएगा 7 root 3 बराबर h- 7 h की वेट नहीं काड़िए 7 root 3 प्लस में 7 बराबर h यहां से x की वेट नहीं काड़िएगा h बराबर आपको मिलेगा 7 मेने कोणल लिया 1 plus root 3 यह आपका अच्छुल है इस प्लिग लिए इस प्लिग नहीं काड़िए प्लिग नहीं काड़िए इस प्लिग नहीं काड़िए 9 9 यह और दो कि एक परवत के शिखर के कोई परवतके शिखर से शिखर कोले को जो, वी घ्ला से इसले practicing वह दरती चिना सब्सेड़ का जो मुझा है मैं श्राइफ कहा होगा है होना, मैं इद शूरे निकला है इसगा विए इस पनी सिक्षर के अवनामर कौन 3045 है यदि बिंडू के बीच के दूरी एक किलोमेटर हो तो परवत की उन्चाही निकाल लिए और कुछ नहीं करता है इसमें ठीक है जी 21 नमबर परसन आप खुद करिएगा ठीक है 22 नमबर परसन आपको बता रहा हूँ एक नदी के पुल के बिंडू से निचे नदी के समुक गिनारों के देखिए यह मैंने आपको परसन नमबर जो है पांस करवाया था उसके कोडिंग है सेम आप करो भी देखिए 23 नमबर परसन एक वेक्ति एक जहार के देख जो पाने की स्टेह से 10 मिट रूंचा है ठीक है पर खड़ा है यदि वह पहाड़ी के सिकर का उन्नें कॉन साथी की इसके दार कावनमन कॉन तीस डिग देखता हो पांस को जो आपको खुद करेंगे तो बच्चो बात ऐसे कि आप 25 तक जो कुछन है वह आप खुद करवाओं गांगा तो आज का लेक्चर बस हमारा इतना ही दा तो नेक्स्ट वीडियों बात करते हैं जो हमारे तीन परसन जो है वो रह हैं उनकी हम अच्छे से बात और यहां तक आपका काम कम्लीट होना चाहिए बच्चो ठीक है जितनी जादा हो सके अच्छे से प्रैक्टिस करो ठीक है एक्जांपलों को देखें हमारी जो एकसरस है जो बच्चो मैं आज तक यह दिया आपको करूं हो तो हमारी एकसरस है जो हो चुकी है एक तो दूसरी कि पांच में चटी साथ में हाट में नौबी भी हो चुकी है और अटार से एक दो दी चार पांक छे साथ हर्ट हो दस हमारी फूसरीज एकसरसरीज जो हो चुकी है पर जाक है इसके बाद में हम इसमें first एकसरसरीज करेंगी परस्ट के बाद 10 नमबर 11 नमबर 12 नमबर 13 नमबर 14 ये एक्सरसारीज हम करम से चलाएंगे बच्चो क्यों इसमें जोरबे हैं काफी ठीक है जोरबों को समधना आपके लिए काफी एजी होना जाए बच्चो ओके तो आज के लेक्चर बस इतना ही जा हम नेक्स लेक्चर में बात बरते हैं बच्चों हम अपने इसी एक्सरसारीज को आगे बढ़ाते हुए परस्ट नमबर 26, 27 और 28 ओप